दोस्तों, आपने make in India इनिशिएटिव के बारे में तो सुना ही होगा। इसके अंडर केवल ऑटोमोबाइल्स, कमर्शियल सेक्टर और इंडस्ट्रीज नहीं आती हैं, बल्कि defence sector में भी गवर्नमेंट इस स्कीम को प्रमोट कर रहा है। इंडिया दुनिया के टॉप फाइव मिलिट्री स्पेंडर्स में से एक है और नई डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग हब की तरह ग्लोब पर इमर्ज कर रहा है। defence sector की ग्रोथ और मैन्युफैक्चरिंग को इन्हांस करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट दो डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स बना रही है, जिसमें से एक Uttar Pradesh में होगा और दूसरा Tamil Nadu में। ये कॉरिडोर्स डिफेंस और एरोस्पेस रिलेटेड चीज़ों के इंडिजिनस प्रोडक्शन को कैटलाइज करेंगे और डिफेंस आइटम के इंपोर्ट्स को कम करते हुए दूसरी कंट्रीज़ को एक्सपोर्ट करने में इंडिया की मदद करेंगे। सेल्फ रिलायंस के इंडियन गोल को गवर्नमेंट और प्राइवेट प्लेयर्स के कंबाइंड एफर्ट से अचीव करना ही make in india का एम है, जिसमें डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बोनस की तरह पैदा होंगी। इससे domestic private manufacturers, micro small and medium enterprises और स्टार्टअप्स को भी बूस्ट मिलेगा। दोस्तों, आज का वीडियो इन्हीं defence Corridors को डिस्कस करता है। दोस्तों, Uttar Pradesh defence industrial corridor Uttar Pradesh expressways industrial development authority यानी कि UPEIDA सेटअप करेगी। इस कॉरिडोर में आगरा, अलीगढ़, चित्रकूट, झांसी, कानपुर और लखनऊ डिफेंस इंडस्ट्रीज डेवलप करने के पोटेंशियल के साथ नोडल रीजन्स होंगे। विजन ये है कि इस कॉरिडोर में इंडस्ट्रीज को प्लग एंड प्ले सपोर्ट दिया जाए। इसका मतलब ये है कि इंडस्ट्रीज को वो सारी सुविधाएं दी जाएं जिसके बाद वो केवल मैन्युफैक्चरिंग शुरू करें और लॉजिस्टिक्स की प्रॉब्लम्स में ना उलझें। इसके लिए प्लान्स में 132 केवीए की अनइंटरप्टेड इलेक्ट्रिसिटी और एश्योर्ड वाटर सप्लाई के साथ four lane heavy duty highway द्वारा बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे और दिल्ली झंडी हाईवे से लिंक दिया जाएगा। निवेश मित्रा पोर्टल के अंडर सिंगल विंडो अप्रूवल्स और डिफेंस एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स के लिए क्लियरेंसेस की सुविधा दी जाएंगी। इसके अलावा इंसेंटिव्स और सब्सिडीज़ के रीइंबर्समेंट्स के लिए सिंपल प्रोसीजर्स के साथ रेशनल रेगुलेटरी रेजीम होगी। लेटली दोस्तों, यूपी में इस कॉरिडोर ने पेस पकड़ा है। पिछले दो सालों में जब से पीएम narendra modi ने यूपी में defence Corridor की स्थापना की है, तब से प्रोसेस धीमी थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक यूपीईआईडीए ने 17 कंपनीज को लैंड अलॉटमेंट की प्रोसेस शुरू कर दी है। डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स ने काफ़ी रुचि दिखाई है, पर फॉरेन कंपनीज का सामने आना अब भी बाकी है। यूपीईआईडीए के एक ऑफिशियल ने बताया कि 67 मेमोरेंडम्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की गई हैं, जिनमें से 22 अब तक मटीरियलाइज हुई हैं। इसके अलावा दोस्तों, दूसरा defence corridor coastal state Tamil Nadu में बनाया जाना है। क्योंकि ये रीजन कोस्टल है तो जाहिर है कि इसकी स्ट्रेटजीज अलग होंगी। ये corridor government of Tamil Nadu setup करेगी, जिसमें चेन्नई, कोयम्बतूर, होसूर, सालेम और तिरुचिरापल्ली नोडल रीजन्स होंगे।
इस स्टेट में चार मेजर और 22 माइनर सी पोर्ट्स हैं। इसके अलावा चेन्नई, कोयम्बटूर, त्रिची, मदुराई में इंटरनेशनल और सालेम और ट्यूटीकोरिन में डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स हैं, जिससे ये स्टेट स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है और defence Corridor के लिए सूटेबल है। स्टेट के पास 11,113 मेगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है और चेन्नई दुनिया से तीन सबमरीन केबल से जुड़ा हुआ है। ये एक मेजर रोल प्ले करेगा जब फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात होगी। करंटली कोरियन इन्वेस्टर्स की भारत में Tamil Nadu सबसे पसंदीदा जगह मानी जाती है। जनवरी 2019 में इनॉग्रेट हुआ ये कॉरिडोर नेसेसरी टेस्टिंग और certification facilities, export facilitation centres, technology transfers के साथ साथ डिफेंस प्रोडक्शन में भी काम करेगा। Tamil Nadu डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर यानी कि टी I D C O की ऑफिशियल वेबसाइट के मुताबिक फ्रांस के एम बी डी ए और लार्सन और टोब्रो के बीच के जॉइंट वेंचर ने कोयम्बटूर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मिसाइल वेपन सिस्टम्स मैन्युफैक्चर करने का प्रोविजनल अप्रूवल ले लिया है। भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि भेल ने रानीपेत में 200 करोड़ के इन्वेस्टमेंट के साथ एक एरोस्पेस डिवीजन स्टैब्लिश करना शुरू किया है। उसके अलावा कुलाशेखरापट्टनम में इसरो का सैटेलाइट लॉन्च स्टेशन बनाने के लिए लैंड एक्विजिशन कॉमेंस किया जा चुका है। इसका बजट अप्रॉक्स 1000 करोड़ होने की संभावना है। इस प्रोग्राम से स्पेस सेक्टर में स्टेट की एग्जिस्टिंग प्रोमिनेंट पोजीशन को एज मिलेगी। इसके अलावा एल एम डब्ल्यू और बोइंग भी कोयम्बटूर में स्किल डेवलपमेंट सेंटर सेटअप कर रही है, जो एरोस्पेस और डिफेंस इंडस्ट्रीज को मैन पावर सपोर्ट देगा। टी I D C O ने डी आर डी ओ और आई I T Madras को नॉलेज पार्टनर्स बनाया है ताकि flight, academy, aero modelling etcetera पर प्रोग्रेस की जा सके। इंडिया का प्लान है कि अगले पाँच सालों में 130 बिलियन डॉलर स्पेंड कर डिफेंस प्रोडक्शन में सेल्फ रिलायंस बना जाए। गवर्नमेंट ने डिफेंस इंडस्ट्रीज को प्राइवेट सेक्टर के पार्टिसिपेशन के लिए ओपन कर रखा है ताकि इंडिजिनस मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट दिया जा सके। इससे foreign original equipment manufacturers Indian companies के साथ स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप्स में आएंगे। दोस्तों 2018 से 19 में डिफेंस में प्राइवेट सेक्टर का एनुअल टर्नओवर 2.4 बिलियन डॉलर रहा है। इसे बढ़ाने के लिए डिफेंस एक्सपोर्ट स्ट्रेटजी तैयार की गई है, जिससे अगले पाँच सालों में 5 बिलियन डॉलर तक पहुंचाना एम रखा गया है। ये एक एम्बिशियस टास्क है, वो भी एक ऐसे देश के लिए जो ग्लोबल इंपोर्ट्स का 15% डिफेंस इंपोर्ट करता है और जिसके एक्सपोर्ट्स अभी 1 टू 1.5 बिलियन डॉलर्स के बीच में है। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि इस defence Corridor के लिए ज़रूरी इन्वेस्टमेंट भारत को जल्द से जल्द मिलेगी और इन defence Corridor और एक्सप्रेसवेज के बनने के बाद हमारी इकॉनमी और भी ज़्यादा फ्लरिश करेगी। इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।